नमस्कार मेरे प्यारे साथियों। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं अंतर्राष्ट्रीय संगठन। अंतर्राष्ट्रीय संगठन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहला दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ। संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूएनओ, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन। इसका जो स्थापना हुआ दोस्तों ये 24 अक्टूबर 1945 में हुआ था। 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस मनाया जाता है दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा। और यूएनओ का जो मुख्यालय है न्यूयॉर्क में है दोस्तों। न्यूयॉर्क जो है दोस्तों याद रखिएगा ये हडसन नदी के किनारे है, ठीक है, हडसन नदी के किनारे है दोस्तों न्यूयॉर्क। ये भी थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। अगर हम बात करेंगे कि संयुक्त राष्ट्र संघ का जो मुख्यालय है न्यूयॉर्क में है और इसमें सदस्य देशों की जो संख्या है दोस्तों एक सौ तिरानवे है। कितना है दोस्तों? एक सौ तिरानवे देश इसमें शामिल है यूएनओ में। और जो एक सौ तिरानवे देश शामिल हुआ था दोस्तों याद रखिएगा ये है दोस्तों दक्षिणी सूडान। दक्षिणी सूडान की जो राजधानी होती है ये जुबा होता है। क्या होता है? जुबा, ठीक है, याद रखिएगा। तो सबसे पहली बात कि संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? न्यूयॉर्क में है। न्यूयॉर्क जो है दोस्तों हडसन नदी के किनारे है। और इसका जो स्थापना हुआ था 1945 में हुआ था, 24 अक्टूबर 1945 को। इसमें सदस्य देशों की संख्या एक सौ तिरानवे है। अगला है दोस्तों विश्व बैंक यानी कि वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक का जो स्थापना हुआ था ये 1945 में हुआ था। कब हुआ था? 1945 में। कहीं कहीं आपको 1944 भी देगा, ठीक है। तो इसका स्थापना 1945 में हुआ था। इसका जो मुख्यालय है विश्व बैंक का, वर्ल्ड बैंक का, ये वाशिंगटन डीसी में है। कहाँ है दोस्तों? वाशिंगटन डीसी में है, जो अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी में, ठीक है, विश्व बैंक का मुख्यालय स्थित है। डीसी का मतलब क्या होता है दोस्तों? डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया होता है। डीसी, डीसी, डीसी का मतलब होता है डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया। ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसमें जो सदस्य देशों की संख्या है एक सौ नवासी है। कितना है? विश्व बैंक में सदस्य देशों की संख्या कितनी है? 189 है, ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, अगला अगला देखिएगा नेक्स्ट दोस्तों, अगला है, नेक्स्ट है दोस्तों विश्व व्यापार संगठन यानी कि डब्ल्यूटीओ, ठीक है। डब्ल्यूटीओ के बारे में अगर बात करते हैं, विश्व व्यापार संगठन यानी कि डब्ल्यूटीओ, डब्ल्यूटीओ का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। क्या होता है? World trade organisation. इसका स्थापना हुआ था उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था। इसका जो मुख्यालय है दोस्तों जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में, ठीक है, याद रखिएगा। और विश्व व्यापार संगठन का जो सदस्य देशों की संख्या है वो है दोस्तों एक सौ चौसठ। कितना है? इसमें जो देश शामिल है डब्ल्यूटीओ में एक सौ चौसठ देश शामिल है दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा। डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय दोस्तों जेनेवा में है। इसका स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था डब्ल्यूटीओ का, और इसमें सदस्य देशों की संख्या कितनी है दोस्तों? एक सौ चौसठ है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों एशियाई विकास बैंक, ठीक है, एशियाई विकास बैंक यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक। क्या होता है इसका full form? Asian development bank. इसका जो स्थापना हुआ था ये उन्नीस सौ छियासठ में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ छियासठ में एशियन डेवलपमेंट बैंक का स्थापना हुआ था। इसका जो मुख्यालय दोस्तों मनीला में है। कहाँ है दोस्तों? मनीला, ठीक है, याद रखिएगा। और इसमें सदस्य देशों की जो संख्या है 68 है। मात्र कितना है दोस्तों? 68, याद रखिएगा। एशियन डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? मनीला में है। इसका स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में हुआ था, मनीला फिलीपींस में दोस्तों। कहाँ है? मनीला फिलीपींस में, ठीक है, याद रखिएगा। तो सदस्य देशों की संख्या कितनी है? 68 है दोस्तों, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अगला। अगला आपके सामने दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन यानी कि आईएलओ। देखिए ये दोनों को अगर हम बात करते हैं, देखिएगा, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ, इसका फुल फॉर्म होता है इंडियन लेबर ऑर्गेनाइजेशन। आईएलओ का full form Indian labour organisation. इसका जो स्थापना वर्ष हुआ था ये उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था, यानी कि आईएलओ का स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था। आईएलओ का मुख्यालय जिनेवा में है दोस्तों, और इसमें सदस्य देशों की संख्या कितनी है? एक सौ पचासी है, ठीक है, याद रखिएगा। सदस्य देशों की संख्या एक सौ पचासी, आईएलओ का स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस, मुख्यालय जिनेवा, ठीक है, जिनेवा स्विट्जरलैंड। अगला दोस्तों यूरोपियन यूनियन यानी कि यूरोपियन संघ यानी कि यूरोपियन यूनियन ईयू, ठीक है, इसका स्थापना 1958 में हुआ था। 1958 में इसका जो मुख्यालय है ब्रुसेल्स में है, बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में यूरोपियन यूनियन का मुख्यालय स्थित है। इसमें सदस्य देशों की संख्या कितनी है दोस्तों? 28 है। कितना है? 28, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, अगला आपके सामने है। नेक्स्ट है दोस्तों नाटो। दोस्तों देखिए नाटो के बारे में अगर हम बात करते हैं, यहाँ पे समझिएगा, नाटो बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, नाटो, ठीक है। नाटो, नाटो का जो फुल फॉर्म होता है दोस्तों, अगर सबसे पहले देखेंगे तो North Atlantic Treaty Organization. NATO का फुल फॉर्म क्या होता है? North Atlantic Treaty Organization. NATO का जो स्थापना हुआ था दोस्तों ये उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। कब हुआ था? नाटो का स्थापना उन्नीस सौ उनचास में हुआ था और इसका जो मुख्यालय है बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में है, याद रखिएगा। नाटो का मुख्यालय बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में है और इसमें सदस्य देशों की संख्या दोस्तों अभी तीस है दोस्तों, दो और बढ़ चुके हैं दोस्तों, याद रखिएगा। इसमें बत्तीस हो जाएगा दोस्तों, कितना हो जाएगा? बत्तीस। यानी सदस्य देश, देशों की संख्या कितनी है वर्तमान में नाटो में? सदस्य देशों की संख्या कितनी है दोस्तों? बत्तीस है। ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। तो नाटो का फुल फॉर्म क्या होता है? North Atlantic Treaty Organization. इसका स्थापना उन्नीस सौ उनचास में हुआ था, मुख्यालय ब्रुसेल्स यानी बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में है। और सदस्य देशों की संख्या कितनी है दोस्तों? तो बत्तीस है। कितनी है? Thirty two. चलिए अगला दोस्तों विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि W H O, World Health Organization, ठीक है, World Health Organization. W H O का फुल फॉर्म क्या होता है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। अगर बात करेंगे इसका स्थापना सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस में हुआ था। कब हुआ था? सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को। इसलिए विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा। और डब्ल्यू एच ओ का जो मुख्यालय है जेनेवा स्विट्जरलैंड में है और सदस्य देखो देशों की जो संख्या है एक सौ चौरानवे है। कितनी है दोस्तों? एक सौ चौरानवे, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ का सदस्य देशों की संख्या कितनी है? वन नाइन्टी फोर है। अगला दोस्तों ओपेक। ओपेक का फुल फॉर्म क्या होता है? Organisation of the petroleum exporting countries. क्या होता है? Organisation of the petroleum exporting countries, ये ओपेक का फुल फॉर्म होता है। इसका स्थापना 1960 में हुआ था। ओपेक का स्थापना कब हुआ था दोस्तों? 1960 में हुआ था। ओपेक का जो मुख्यालय दोस्तों ये वियना में है। कहाँ है? वियना में ओपेक का मुख्यालय है। और इसमें सदस्य देशों की जो संख्या है दोस्तों ग्यारह है। कितना है? ग्यारह है सदस्य देशों की संख्या ओपेक में, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला है आपके सामने, अगला है दोस्तों सार्क। देखिएगा सार्क के बारे में, ठीक है। देखिए दोस्तों अगर हम देखेंगे सार्क दोस्तों, सार्क का फुल फॉर्म क्या होता है? South Asian Association for Regional Cooperation, ठीक है। सार्क का जो स्थापना हुआ था ये उन्नीस सौ पचासी में हुआ था। कब हुआ था? सार्क का स्थापना उन्नीस सौ पचासी में हुआ था। इसका मुख्यालय दोस्तों काठमांडू में, नेपाल की राजधानी काठमांडू में सार्क का मुख्यालय स्थित है। और इसमें सदस्य देशों, देशों की संख्या कितनी है दोस्तों? आठ है। आ, सार्क का जो फुल फॉर्म होता है South Asian Association for Regional Corporation होता है दोस्तों। South Asian Association for Regional Corporation, ये सार्क का फुल फॉर्म होता है। सार्क का स्थापना उन्नीस सौ पचासी में हुआ था। सार्क का मुख्यालय काठमांडू में है। और सार्क में सदस्य देशों की संख्या कितनी है दोस्तों? आठ है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला दोस्तों दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का संघ यानी कि एशियन, ठीक है, एशियन का फुल फॉर्म होता है एसोसिएशन आसियान दोस्तों, क्या है? आसियान है। एशियन का जो, आसियान का जो फुल फॉर्म होता है Association of South East Asian Nation, क्या होता है? Association of South East Asian Nation, ठीक है। इसका जो स्थापना हुआ था आसियान का ये उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था। और इसका जो मुख्यालय दोस्तों जकार्ता में है, इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में आसियान का मुख्यालय स्थित है। और इसमें सदस्य देशों की संख्या कितनी है दोस्तों? दोस्तों इसमें एक और बढ़ गया दोस्तों, टोटल ग्यारह है। कितनी है दोस्तों? ग्यारह है, ठीक है, याद रखिएगा। तो अगर बात करेंगे कि आसियान में सदस्य देशों की संख्या कितनी है, ग्यारह है। अगर हम बात करेंगे इसका स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था, मुख्यालय जकार्ता में है, इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में है दोस्तों। सदस्य देशों की संख्या कितनी है? ग्यारह है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला है दोस्तों G fifteen, group of fifteen. G fifteen का फुल फॉर्म क्या होता है? ग्रुप ऑफ फिफ्टीन, ठीक है। इसका स्थापना वर्ष उन्नीस सौ नवासी में हुआ था, ठीक है। इसका जो मुख्यालय है जिनेवा में है दोस्तों। और सदस्य देशों की जो संख्या है वो सत्रह है। कितनी है दोस्तों? सत्रह, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला है यूनेस्को। देखिए दोस्तों यूनेस्को के बारे में थोड़ा सा देखेंगे यहाँ पे, समझिए। यूनेस्को दोस्तों, ठीक है, यूनेस्को का जो फुल फॉर्म होता है United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. क्या होता है? United Nations Educational Scientific and Cultural Organization, ये यूनेस्को का फुल फॉर्म होता है। इसका स्थापना उन्नीस सौ छियालीस में हुआ था दोस्तों। इसका मुख्यालय पेरिस में है और सदस्य देशों की संख्या कितनी है? तो एक सौ तिरानवे है। यूनेस्को में, यूनेस्को में सदस्य देशों की संख्या कितनी है दोस्तों? एक सौ तिरानवे और मुख्यालय पेरिस, फ्रांस की राजधानी पेरिस में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है दोस्तों अगला देखिएगा बिमस्टेक, ठीक है दोस्तों, देखिए बिमस्टेक है दोस्तों आपके सामने बिमस्टेक, ठीक है। बिमस्टेक का जो दोस्तों फुल फॉर्म होता है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. थोड़ा सा लंबा होता है दोस्तों, ठीक है। बिमस्टेक का जो फुल फॉर्म होता है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, ये बिमस्टेक का फुल फॉर्म होता है। इसका स्थापना उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था। इसमें सदस्य देशों की संख्या सात है और इसका जो मुख्यालय दोस्तों ढाका में है। कहाँ है? बिमस्टेक का मुख्यालय ढाका में है, यानी बांग्लादेश की राजधानी ढाका में बिमस्टेक का मुख्यालय है, ठीक है। अगला है दोस्तों ब्रिक्स। ब्रिक्स में टोटल पांच देश होते हैं, Brazil, Russia, India, China, South Africa, ठीक है। Brazil, Russia, India, China, South Africa, ये ब्रिक्स का फुल फॉर्म है। इसका स्थापना दोस्तों दो हज़ार छह में हुआ था और इसमें सदस्य देशों की संख्या कितनी है? पांच है। इसका मुख्यालय शंघाई में है दोस्तों। शंघाई कहाँ पड़ता है? चीन का एक शहर है दोस्तों शंघाई, यहीं पे इसका मुख्यालय है ब्रिक्स का, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अगला। देखिए दोस्तों अगला दोस्तों इंटरपोल, देखिएगा यहाँ पे, ठीक है। देखिए दोस्तों अगर हम बात करते हैं इंटरपोल के बारे में, इंटरपोल दोस्तों इसका जो फुल फॉर्म होता है inter international criminal police organisation. International क्या होगा दोस्तों? इंटर ए एल, ठीक है, इंटरनेशनल होगा दोस्तों, क्या होगा? International criminal police organisation. क्या होगा? इंटरपोल का जो फुल फॉर्म होगा इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन। इसका स्थापना उन्नीस सौ तेईस में हुआ था, ठीक है। इसका जो मुख्यालय है लियोन्स फ्रांस में है। कहाँ है दोस्तों? तो इंटरपोल का जो मुख्यालय है लियोन्स, लियोन्स कहाँ पड़ता है दोस्तों? फ्रांस में पड़ता है, वहीं पे इसका मुख्यालय है। और इसमें जो सदस्य देशों की संख्या है एक सौ बानवे है। कितना है दोस्तों? एक सौ बानवे, ठीक है, याद रखिएगा। इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ है? तो लियोन्स फ्रांस में है। इंटर इंटरपोल का स्थापना उन्नीस सौ तेईस में हुआ था, ठीक है। और इसका जो फुल फॉर्म होता है international criminal police organisation, Interpol का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट है दोस्तों राष्ट्रमंडल, इसका स्थापना उन्नीस सौ छब्बीस में हुआ था। इसका मुख्यालय लंदन में है दोस्तों। इसमें टोटल सदस्य देशों की संख्या तेईस है, तिरपन है। कि, किसमें दोस्तों? तो राष्ट्रमंडल में स्थापना उन्नीस सौ छब्बीस, ठीक है, मुख्यालय दोस्तों लंदन में है और सदस्य देशों की संख्या तिरपन है दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अगला। देखिए दोस्तों नाफ्टा, ठीक है, नाफ्टा दोस्तों अगर हम यहाँ पे देखेंगे, देखिए नाफ्टा दोस्तों N A F T A, NAFTA का फुल फॉर्म होता है North American Free Trade Agreement. क्या होता है दोस्तों?
North American Free Trade Agreement, इसका जो स्थापना हुआ था ये उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। कब हुआ था? 1992 में इसका स्थापना हुआ था नाफ्टा का। इसका मुख्यालय मैक्सिको सिटी में है दोस्तों, ओटावा में भी है, कनाडा राजधानी ओटावा में है और वाशिंगटन डीसी में है, यानी तीन जगह इसका मुख्यालय है। कहाँ कहाँ? मैक्सिको की राजधानी मैक्सिको सिटी में है, कनाडा राजधानी ओटावा में है दोस्तों, और अमेरिका राजधानी वाशिंगटन डीसी में इसका मुख्यालय है। ठीक है, अगर हम बात करेंगे कि इसमें जो सदस्य देशों की संख्या है तीन है दोस्तों। कौन कौन सा है? मैक्सिको, कनाडा और अमेरिका, यही तीन है दोस्तों। किसमें? नाफ्टा में। इसका स्थापना उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। ठीक है, याद रखिएगा। अगला दोस्तों खाद्य एवं कृषि संगठन यानी F A O, F A O यानी इसका फुल फॉर्म होता है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। क्या होता है दोस्तों? फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। इसका स्थापना 1945 में हुआ था, याद रखिएगा। ठीक है, किसका? खाद्य एंड कृषि संगठन का यानी कि एफ ए ओ का। ठीक है, इसका जो मुख्यालय है रोम में है दोस्तों। रोम की किसकी राजधानी है? इटली का। ठीक है, इटली की राजधानी क्या है? रोम। रोम में इसका मुख्यालय है एफ ए ओ का। इसका सदस्य देशों की संख्या एक सौ चौरानवे है। कितना है दोस्तों? 194। ठीक है, याद रखिएगा। अगला दोस्तों लास्ट देखिएगा, लास्ट है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण देखिएगा, इसका जो है अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण, इसका जो स्थापना हुआ था ये उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था, याद रखिएगा। 1957 में इसका स्थापना हुआ था दोस्तों। इसका जो मुख्यालय है जिनेवा में है। कहाँ है दोस्तों? जिनेवा। ठीक है, याद रखिएगा, जिनेवा में इसका मुख्यालय है। इसमें जो सदस्य देश, देशों की संख्या है एक सौ छियासी है। कितना है दोस्तों? एक सौ छियासी। ठीक है, इसका जो फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी। ठीक है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी। इसका जो स्थापना हुआ था ये 1957 में हुआ था। इसका मुख्यालय दोस्तों जिनेवा में है और इसमें जो सदस्य देशों की संख्या है एक सौ छियासी है दोस्तों। ठीक है, ये था दोस्तों कुछ अंतर्राष्ट्रीय संगठन जो बहुत जरूरी था दोस्तों आपके एग्जाम के लिए। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, वंदे मातरम।